जय हिंद साथियों, RAJ CLASSES में आप सबका स्वागत है। तो साथियों, इस वीडियोस में हम बात करेंगे बिहार बोर्ड कक्षा दसवीं के जो हमारे स्टूडेंट है सभी के लिए साथियों यह वीडियोस बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें हम बात करेंगे हिंदी के बारे में बात करेंगे, class 10th की जो हिंदी है गोधूली भाग दो, इसी के बारे में साथियों इस वीडियोस में हम बात करेंगे। तो चैप्टर नंबर थर्ड है भारत से हम क्या सीखें, जिसके लेखक है maxmuller जी। यानी चैप्टर आपका थर्ड है भारत से हम क्या सीखें और जिसके लेखक जी है maxmuller जी है, इसके लेखक है। तो मेरे दोस्त, अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो चैनल को subscribe कर लेंगे, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन मेरे दोस्त सबसे पहले आपको मिलता रहेगा। तो साथियों ये चैप्टर थर्ड है, यानी आपका चैप्टर थर्ड भारत से हम क्या सीखें, इस चैप्टर के जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपके बोर्ड एग्जाम के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है, आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा करते हैं हमेशा, हर एक साल लगभग लगभग कुछ क्वेश्चन इससे आते रहते हैं। उस सभी प्रश्न के बारे में साथियों इस वीडियोस में आपको पूरा अच्छे प्रकार से मैं समझाने वाला हूं, उसका बहुत ही सटीक आंसर इस वीडियोस में आपको मिलने वाले हैं मेरे दोस्त। तो चलिए वीडियोस को आप पूरा देखिएगा जिससे आपको कुछ बेनिफिट हो सकता है मेरे दोस्त। तो प्रश्न नंबर यहाँ पे फर्स्ट क्या आता है, समस्त भूमंडल में सर्वविध संपदा और प्राकृतिक संदर्भ से परिपूर्ण देश भारत है, लेखक ने ऐसा क्यों कहा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, समस्त भूमंडल में सर्वाधिक संपदा और प्राकृतिक संदर्भ से परिपूर्ण देश भारत है, ये लेखक बता रहे हैं। लेखक ने ऐसा कहा है कि क्योंकि यहाँ की धरती पर स्वर्ग सी छटा बिखरती है। कह रहा है कि जो भारत की धरती है यहाँ पे स्वर्ग सी छटा बिखरती है, बिखेरती है। यहाँ का प्राकृतिक वातावरण इतना मनमोहक है कि लगता है कि जैसे स्वर्ग में के समान सुंदर है। यानी यहाँ पे भारत को बहुत ही महत्वपूर्ण संज्ञा दे रहे हैं। यहाँ पे कह रहा है कि यहाँ की जो धरती पर स्वर्ग से हमें मालूम पड़ती है, छटा बिखेरती है, और यहाँ का जो प्राकृतिक वातावरण है इतना मनमोहक है मेरे दोस्त, लेखक बता रहे हैं जिससे कि स्वर्ग के समान सुंदर हो। इस तरह से प्रश्न लेखक आंसर उसका बता रहे हैं, बहुत ही अच्छा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर क्या है, लेखक की दृष्टि में सच्चे भारत का दर्शन कहाँ हो सकता है और क्यों? जो लेखक है maxmuller जी, उनके दृष्टि से सच्चे भारत का दर्शन कहाँ हो सकते हैं और क्यों हो सकते हैं? तो लेखक यहाँ पे कहते हैं लेखक की दृष्टि में सच्चे भारत का दर्शन यहाँ, यानी यहाँ यानी भारत में, भारत के गांवों में और गांव के नागरिकों में हो सकता है। यानी कह रहा है लेखक बता रहे हैं यहाँ पे, लेकिन लेखक की दृष्टि में सच्चे भारत का दर्शन यहाँ के गांवों और गांवों को नागरिकों में हो सकता है, क्योंकि गांव के लोग निश्चल होते हैं, ये सभी हमेशा एक दूसरे के सुख दुख में सहभागी बनते हैं, यहाँ पे बता रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या है, भारत को पहचान सकने वाली दृष्टि की आवश्यकता उनके लिए वांछनीय और क्यों है? आंसर है इसका, भारत को पहचान रखने वाले दृष्टि की आवश्यकता यूरोपियन के लिए वांछनीय है, क्योंकि प्राचीन भारत ही नहीं आज का भारत विविध समस्याओं का निदान में सहायक है, यानी क्योंकि आज यहाँ पे बहुत सारे आविष्कार, बहुत सारे साइंटिस्ट हो रहे जो समस्या का निदान करते जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चार है, लेखक ने किन विशेष क्षेत्रों में अभिरुचि रखने वाले के लिए भारत का प्रत्यक्ष ज्ञान आवश्यक बताया है? किन क्षेत्रों में अगर जो ज्ञान है तो आप आवश्यक ज्ञान के भागीदारी है। तो आंसर इसका क्या है, लेखक मैक्स मुलर ने अपने क्षेत्रों में अभिरुचि रखने वाले, ठीक है, अपने क्षेत्रों में अभिरुचि, अनेक क्षेत्रों में, सॉरी, अनेक क्षेत्रों में अभिरुचि रखने वाले भारत का प्रत्यक्ष ज्ञान आवश्यक बताया है कि उन्होंने वनस्पति ज्ञान, मानव शास्त्र ज्ञान, कानून, इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान, पुरातत्व आदि विषय में रुचि रखने वाले, इतने सभी विषय जो है इसमें रुचि रखने वाले को भारत का प्रत्यक्ष ज्ञान आवश्यक बताया है लेखक ने यहाँ पे। क्वेश्चन आगे है, पांच नंबर क्वेश्चन क्या है, लेखक ने वारेन हेस्टिंग्स संबंधित किस दुर्भाग्यपूर्ण घटना का हवाला दिया और क्यों दिया? इसका आंसर है क्या है, लेखक मैक्स मुलर ने लिखा है कि जब वारेन हेस्टिंग्स भारत का गवर्नर था, जो वारेन हेस्टिंग्स थे जब वह भारत के गवर्नर थे तब वाराणसी के पास उन्हें एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने के सिक्के से भरा एक घड़ा मिला। यानी वाराणसी में उनको एक घड़ा मिला था जिसमें से एक सौ बहत्तर दारिस नामक सोने के सिक्के थे। ठीक है, वारेन हेस्टिंग्स ने ईस्ट इंडिया कंपनी के निर्देश मंडल की सेवा में यह समझकर भिजवा दिया, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के निर्देश मंडल में सेवा के लिए वो भिजवा दिया। क्यों भिजवा दिया? कि उनके द्वारा दिया गया सर्वोच्चम उपहार होगा। यह जो उपहार होगा उनके द्वारा वारेन हेस्टिंग्स के दिया, द्वारा दिया गया सबसे बड़ा उपहार, सर्वोच्चम उपहार होगा और कंपनी की नज़र में उनका सम्मान बढ़ जाएगा। ईस्ट इंडिया कंपनी की नज़र में उनका सम्मान बढ़ जाएगा। लेकिन अंग्रेज सिक्कों का ऐतिहासिक महत्व समझे बिना ही गला डाला, यानी उस सिक्का का कोई ऐतिहासिक, ऐतिहासिक महत्व ना समझकर उस सिक्का को पिघलवा दिया, यानी गला दिया। जब हेस्टिंग्स वापस इंग्लैंड लौटे और उन सिक्कों को नहीं पाया, जब वो वापस इंग्लैंड गए तो उन सिक्कों को नहीं पाया तो वे काफी दुखी हो गए, वो बहुत दुखी हुए। मैक्स मुलर इस घटना का उल्लेखनीय इसीलिए क्या है कि भविष्य में ऐसी गलती दोबारा न दोहराई जाए, यानी दोबारा न करे। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छह है, लेखक ने नीतियों, लेखक ने नीति कथाओं के क्षेत्र में किन तरह भारतीय अवदान को रेखांकित किया है? तो यहाँ पे आंसर इसका है, लेखक ने नीति कथा के क्षेत्र में भारतीय अव-, अवदान को रेखांकित करते हुए कहा है कि नीति कथाओं के अध्ययन क्षेत्र में भारत के कारण नवजीवन का संचार हो चुका है, यानी भारत के कारण ही नवजीवन का संचार हो चुका है, क्योंकि भारत के कारण ही समय-समय पर नानाविध साधनों और मार्गों के द्वारा अनेक नीति कथाओं पूर्व से पश्चिम की ओर आती रहती हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन इसका है जो लास्ट है, धर्म की दृष्टि से भारत का क्या महत्व है? यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके एग्जाम के लिए मेरे दोस्त, कि धर्म की दृष्टि से भारत का क्या महत्व है। तो इसका आंसर हो जाएगा, धर्म की दृष्टि से भारत का महत्व बताते हुए लेखक ने कहा है कि धर्म का वास्तविक उद्भव, उसके प्राकृतिक विकास अथवा श्रीमान रूप का प्रत्यक्ष परिचय भारत में मिलता है। इसका प्रत्यक्ष परिचय जो है भारत में मिलता है। यह भारत का ब्राह्मण धर्म है, वैदिक धर्म है वाला तथा बौद्ध धर्म की जननी है। जो भारत के बताते हैं यहाँ पे ब्राह्मण धर्म, वैदिक धर्म और बौद्ध धर्म की यह जननी है। यहाँ पे उनका जन्म हुआ है और पारसी धर्म की शरण स्थली, यहाँ पे पारसी धर्म शरण लिए थे यानी शरण स्थली है। इसीलिए धर्म की दृष्टि से भारत को महत्व लेखक ने यहाँ पे बताया है। तो मेरे दोस्त ये सभी सात प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। आप इनको नोट डाउन करके अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करेंगे, अपनी जो तैयारी कर उसमें भी और चार चांद लगा सकते हैं इस सभी सब्जेक्टिव क्वेश्चन को लेकर। और इससे, इससे भी बीच बीच जो सब्जेक्टिव है इससे बीच बीच में ऑब्जेक्टिव, यहाँ पे आपके क्वेश्चन है। जैसे यहाँ पे देखिए वारेन हेस्टिंग्स ने कितने, तो एक सौ बहत्तर, ये क्वेश्चन पूछ देते हैं कि एक सौ बहत्तर नामक दारिश, एक सौ बहत्तर दारिश नामक सोने के सिक्का भिजवाया था। आपसे पूछ जाएंगे कि वारेन हेस्टिंग्स ने कितने दारिश नामक सिक्कों को इंग्लैंड यानी ईस्ट इंडिया कंपनी को भिजवाया था, तो यहाँ पे ऑप्शन के आंसर क्या हो जाएगा, तो एक सौ बहत्तर दारिश नामक हो जाएगा। इस तरह से आपके प्रश्न, आपके जो question answer याद करते हैं सब्जेक्टिव, उसी के बीच में से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को पूछा करते हैं मेरे दोस्त, ठीक है। इसलिए सभी को एक दो बार अच्छा से पढ़कर अच्छे प्रकार से याद करके नोट डाउन भी मेरे दोस्त कर लेंगे, जो आपको लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही अच्छा रहेगा आपके एग्जाम बेसिस के लिए मेरे दोस्त, ठीक है। तो इस वीडियो, ये वीडियोज आपको कैसा लगा है चैट सेक्शन में चैट करके हमें जरूर बताइएगा। और इस वीडियोज को अपने सभी दोस्तों के पास, उन सभी दोस्तों के पास शेयर कीजिएगा मेरे दोस्त जो आपके दोस्त class 10th की प्रिपरेशन कर रहे हैं या class 10th में जाने वाले हैं, उनके लिए साथियों ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोज़ है। प्रश्न है उत्तर बहुत ही अच्छी प्रकार से इसमें लिखा गया है मेरे दोस्त, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।